देश में अब बर्ड फ्लू का असर बढ़ता जा रहा है, जबकि कोरोना का असर कम हो रहा है। बर्ड फ्लू को लेकर भारत सरकार भी चौकस नजर आ रही है। आपको बता दें कि बर्ड फ्लू के कारण कई लाख पक्षियों की मौत हो चुकी है। बढ़ते मामलों को देखते हुए केंद्र सरकार ने दिल्ली में कंट्रोल रूम बनाया है, जो राज्यों के साथ संपर्क में रहेगा। बता दें कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और केरल में बर्ड फ्लू की पुष्टि हो चुकी है। गुजरात में तिरपन पक्षियों की मौत हुई है, लेकिन बर्ड फ्लू की पुष्टि नहीं हुई। वहीं दिल्ली अलर्ट पर है। बताया तो यह भी जा रहा है कि बर्ड फ्लू का वायरस इंसानों को संक्रमित कर सकता है। वहीं बताते चले कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बर्ड फ्लू के खतरे को देखते हुए आपात मीटिंग बुलाई है। साथ ही उन्होंने जिला स्तर पर नजर रखने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने निर्देश देते हुए ये भी कहा कि सभी जिलों के पोल्ट्री फार्मों में रैंडम चेक किया जाए। बैठक में फैसला लिया गया है कि दक्षिणी भारत के कुछ राज्यों से कुछ दिनों के लिए पोल्ट्री का कारोबार रोक दिया जाए। यहां आपको यह भी बता दें कि प्रदेश के 10 जिलों में 400 कौवे मर चुके हैं। इंदौर में मरे 155 कौवों में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है। मंदसौर में 23 दिसंबर से 3 जनवरी के बीच 100, आगरमालवा में 112 और खरगोन में 13 कौवों की मौत हो चुकी है। उनतीस दिसंबर को प्रदेश में पहली बार बर्ड फ्लू का पता चला था। झालावाड़ के बाद जयपुर, कोटा और बारां में भी मंगलवार को बर्ड फ्लू की पुष्टि हो चुकी है। प्रदेश में बीते 24 घंटों में 246 और कौवों की मौत हुई है। अब तक कुल 717 कौवों की जान जा चुकी है। कोटा की रामगंज मंडी में 212 मुर्गियां मृत मिली। कुल 110 सैंपल जांच के लिए भोपाल के राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान भेजे जा चुके हैं। इनमें से 40 की रिपोर्ट आई है, जिनमें 25 पॉजिटिव हैं। जोधपुर के सभी 15 सैंपल नेगेटिव आए हैं। हिमाचल में पक्षियों के मरने का पहला मामला 28 दिसंबर को सामने आया था। राज्य में अब तक 2403 प्रवासी पक्षी मारे जा चुके हैं। प्रदेश सरकार ने अलर्ट जारी करने के साथ ही स्थिति पर काबू पाने के लिए सक्रियता बढ़ा दी है। कांगड़ा के चार उपमंडलों में मछली, मुर्गे और अंडों की बिक्री को बैन कर दिया है। केरल के अलप्पुझा और कोट्टायम जिलों में बर्ड फ्लू के मामले सामने आए हैं। सरकार ने इसे राज्य आपदा घोषित कर दिया है। हाई अलर्ट भी जारी कर दिया है। प्रदेश में बर्ड फ्लू से 12,000 बत्तखें मर चुकी हैं। जिन इलाकों में बर्ड फ्लू के केस आए हैं वहां 40,000 पक्षियों को मारने के आदेश दिए गए हैं। जूनागढ़ में एक बाग के पास सोमवार को तिरपन पक्षी मरे हुए मिले थे।
हालांकि सरकार बर्ड फ्लू फैलने से इनकार कर रही है। सरकार का कहना है कि दो पक्षियों की ऑटोप्सी रिपोर्ट में जहर से मौत होने की बात सामने आई है। पंचकुला के बरवाला इलाके में 20 पोल्ट्री फार्म में 4 लाख से ज्यादा मुर्गियां मरने की बात पशुपालन एवं डेयरी विभाग ने मानी है। अब एडवाइजरी भी जारी की गई है। कई राज्यों में पक्षियों की बर्ड फ्लू से मौत के मामले सामने आने के बाद दिल्ली सरकार भी अलर्ट पर है। यहां अब आपको यह भी जानना चाहिए कि बर्ड फ्लू के लक्षण क्या हैं। इसके लक्षण सामान्य फ्लू जैसे होते हैं, जैसे सांस लेने में समस्या, उल्टी होने का एहसास, बुखार, नाक बहना, मांसपेशियों, पेट के निचले हिस्से में और सिर में दर्द रहना। इंसानों में ये बीमारी मुर्गियों और संक्रमित पक्षियों के बेहद पास रहने से फैलती है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.